KMC cancer संस्थान, KMC health city, Baghpat road, Meerut, उत्तरी भारत का आधुनिकतम एवं अत्यंत सुरक्षित रोबोटिक रेडियोथेरेपी वाइटल बीम, जो साइबर नाइफ की तुलना में एकदम सही व सुरक्षित है। रैपिड आर्क से सुसज्जित संस्थान 24x7 हर प्रकार के कैंसर के ऑपरेशन, कीमोथेरेपी और प्रत्येक प्रकार की रेडियोथेरेपी व रेडियो सर्जरी उपलब्ध है। कैंसर को पहचानने के लिए आधुनिकतम पेट सीटी उचित शुल्क पर उपलब्ध है।
सहायिका के यौन शोषण के आरोप में घिरे मेरठ बार एसोसिएशन के वरिष्ठ उपाध्यक्ष रमेश चंद गुप्ता को बार से निष्कासित कर दिया गया है। हालांकि इससे पूर्व रमेश चंद गुप्ता ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। ऐसा रमेश चंद ने अपने सिर पर लटकी निष्कासन के तलवार से बचने के लिए किया था, लेकिन यह काम नहीं आया। पहले सुनिए बार कार्यकारिणी की बैठक में निष्कासन का फैसला लेने के बाद मेरठ बार एसोसिएशन अध्यक्ष केपी शर्मा ने फर्स्ट बाइट से क्या कहा।
देखिए, जिन पे आरोप लगे हैं वो हमारी मेरठ बार एसोसिएशन मेरठ के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट और उनके खिलाफ उन्होंने अपने काम करने के लिए क्लरिकल जॉब पर लड़कियां रखी थी, उनका अपॉइंटमेंट किया था। उन्होंने जो मुझे प्रार्थना पत्र दिया उसमें बताया कि सेकंड सैटरडे को घर पे बुलाया और मेरे साथ मुझे कोल्ड ड्रिंक पिलाई, जिसमें मैं बेहोश हो गई और उसने मेरे साथ अश्लील कार्य किए। और जब मैंने उनसे मना किया कि आपने ये क्या किया, तो उसने कहा कि मैंने तुम्हारे फ़ोटो खींच लिए हैं और मेरे पास है, इन्हें मैं डिलीट कर दूंगा, नहीं तो जैसे मैं कहता हूँ वैसे कर दूँगा। ये प्रार्थना पत्र मेरे पास आया था जो मैंने अपनी एग्जीक्यूटिव कमेटी के सामने रखा। एग्जीक्यूटिव कमेटी से विचार विमर्श करने के बाद और जो मोबाइल में ऑडियो और वीडियो वायरल हुई थी उनको देखने के बाद मुझे लगा कि ये आदमी सही नहीं है, इनने गलत किया। इसलिए हमारी बार की आज 3 बजे एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग हुई और उसमें यह निर्णय लिया गया कि Ramesh Chand Gupta, senior vice president Meerut bar association की मेंबरशिप निरस्त कर दी गई और साथ साथ ये निर्णय भी लिया गया कि उनके बार काउंसिल ऑफ यूपी को इसका एक लेटर भेजा जाएगा जिससे उनका पंजीकरण रजिस्ट्रेशन समाप्त किया जाए और पुलिस को स्वतंत्र छोड़ दिया है कि जो उनके खिलाफ कोई एफआईआर है तो उनके खिलाफ वो काम करें, बाई इस पर बार कोई इंटरफेरेंस नहीं करे। इंस्पेक्टर दोराला का मेरे पास टेलीफोन आया था कि उसके खिलाफ उसके भाई ने एक रिपोर्ट दर्ज कराई है जिसमें भारतीय जनता पार्टी के एक नेता ने सिफारिश की थी, इसलिए वो एफआईआर दर्ज हुई। उसका इन्वेस्टिगेशन करें, रिपोर्ट।
अध्यक्ष जी, जैसा आप खुद कह रहे हैं कि मामला बेहद संवेदनशील है, एक युवती की अस्मिता से और उसके यौन शोषण से जुड़ा हुआ मामला है।
जी
31 तारीख को पहली बार आपको प्रार्थना पत्र दिया गया, आज 12 तारीख हो चुकी है, इतने दिन क्यों लगता है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि मैं बिजी था और उसके बाद मैंने उस लेटर की जब मैंने पढ़ा ना 2-3 दिन बाद, देखने का फुर्सत नहीं मिली, यहाँ रख दिया था मैंने। तो जब मैंने पढ़ा उसे, तो जब मैंने उसकी फ़ोटो स्टेट करवा के उसको बुला के दी, इसको क्या नाम है इसका, रमेश चंद जी को, और रमेश चंद जी ने ले जाने के बाद उसके बाद कोई रिप्लाई नहीं दिया, ना मेरे से मिला।
रमेश, कार्यकारिणी की मीटिंग
और कार्यकारिणी की मीटिंग सेक्रेटरी साहब से मैंने कहा था, तो जिस दिन हमारी कार्यकारिणी की मीटिंग थी उस दिन हमारे एक एडवोकेट की डेथ हो गई थी, लड़की के गोली लग गई थी, ड्यू टू that reason यहाँ कंडोलेंस हो गई थी, तो उस दिन मीटिंग नहीं हो पाई, that was postpone, और वो आज के लिए रख दी गई थी, तो आज वो मीटिंग हो गई।
इससे पहले रमेश चंद गुप्ता ने मेरठ बार एसोसिएशन को लिखे पत्र में आरोप लगाया है कि कुछ लोगों ने साजिशन उसकी छवि धूमिल करने के लिए अमर्यादित वीडियो एडिट कर सोशल मीडिया पर डाल दी है। इन वीडियो से न तो केवल उनकी बल्कि बार एसोसिएशन की भी छवि खराब हुई है। रमेश ने यह भी आरोप लगाया है कि वीडियो डालने वाली युवती ने 15 लाख रुपए की उनसे डिमांड की थी। जब तक वह निर्दोष साबित नहीं होते, वरिष्ठ उपाध्यक्ष पद पर बने रहने का नैतिक अधिकार उनका नहीं है, लिहाजा इसलिए वह पद से इस्तीफा दे रहे हैं। हालांकि इस घटना से खासे आहत मेरठ बार एसोसिएशन के अध्यक्ष केपी शर्मा ने प्रतिक्रिया देते हुए उसी समय First Byte TV से कहा था कि रमेश चंद गुप्ता ने पद से जरूर इस्तीफा दिया है, लेकिन इस पर अंतिम फैसला बार की कार्यकारिणी की होने जा रही बैठक में ही लिया जाएगा। उधर अधिवक्ताओं के ग्रुप में आजकल और ऑडियो वायरल हो रहे हैं। इनमें एक युवती को यह कहते हुए सुना जा रहा है कि गुप्ता वह उस पर आरोप लगाने वाली युवती ने उसका भी नाम लेकर उसका जीवन बर्बाद कर दिया है, उसे अब कुछ हो जाता है तो इसके लिए वे दोनों जिम्मेदार हैं। वह युवती आत्महत्या करने की बात भी दोहराती सुनी जा रही है।
और गुप्ता जी। अगर मैं सुसाइड कर रही हूँ तो इसके ज़िम्मेदार ये दोनों होंगे। कल को मुझे कोई बात होगी तो और गुप्ता जी ज़िम्मेदार होंगे। मैं इस तरह मजबूर हो चुकी हूँ कि मैं अब सुसाइड करना चाहती हूँ और मैं सुसाइड करने जा रही हूँ, क्योंकि बदनामी इतनी कर चुके हैं सब लोग। ना मुझे कोई अपनाएगा, ना कोई मुझे सहारा देगा, ना कोई मेरे साथ खड़ा होगा, क्योंकि मैं अकेली पड़ चुकी हूँ। मेरा कोई साथ नहीं दे रहा, कुछ नहीं दे रहा। सबको लगता है कि मैं गलत हूँ, मैं कोई गलत नहीं हूँ।
दरअसल 31 मई को मेरठ बार एसोसिएशन के वरिष्ठ उपाध्यक्ष रमेश चंद गुप्ता पर शारीरिक व मानसिक शोषण का आरोप लगाते हुए एक युवती ने मेरठ बार एसोसिएशन से शिकायत की थी।
इस शिकायत में आरोप लगाया गया था कि रमेश गुप्ता ने नशे की दवा पिलाकर उसका यौन शोषण किया है। न सिर्फ इतना, बल्कि अधिवक्ता ने उसकी वीडियो भी बना ली है और फिर दोबारा से शारीरिक संबंध बनाने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। इस पत्र पर युवती ने अपने व पिता का नाम लिखा था, कोई मोबाइल व पता नहीं। इसको पुलिस व बार ने संज्ञान में लेना उचित नहीं समझा। इसके बाद युवती ने सभी आरोप दोहराते हुए 7 जून को एक पत्र एसएसपी मेरठ को दिया, जिसमें मोबाइल नंबर भी अंकित है। अब बार से निष्कासन के बाद पुलिस पूर्णतः यौन शोषण के आरोपी रमेश चंद गुप्ता पर शिकंजा कसने के लिए स्वतंत्र है। रमेश चंद गुप्ता के जो ऑडियो हाल फिलहाल में सामने आ रहे हैं, उसमें उसके एक मुस्लिम युवती से भी अवैध संबंध उजागर हो रहे हैं। कुछ भाजपा नेता भी रमेश की पैरवी में जुटे हुए हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए First Byte.tv और हाँ, अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना व बेल आइकन दबाना भी न भूलें। नमस्कार।